Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग जानेंगे CITS की फॉर्म अप्लाई करने के बाद ये रिसीविंग आप सभी को ज़रूर लेना है और ये रिसीविंग आपको अच्छे से रखना है। क्लियर है? जब आप फॉर्म को अप्लाई करते हैं फाइनली पेमेंट करने के बाद ये जो रिसीविंग आपको मिलती है ये आप अच्छे से रखें। यहाँ पे अगर बात किया जाए रिसीविंग की तो आप देख सकते हैं ये CITS की रिसीविंग है। आप यहाँ से देख पाएंगे कि क्या आपकी फॉर्म सही भराया है, गलत भराया है। यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करेंगे। क्लियर है? डॉक्यूमेंट्स फोटो रहेगा, यहाँ पे आपके सिग्नेचर रहेंगे और सारे डॉक्यूमेंट्स रहेगा। जब इसको आप आगे बढ़ेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन रहेगा, जिसमें आपको करेक्ट रहना चाहिए, आपका नेम सही रहना चाहिए, father name, mother name, date of birth, इतना चीज़ें कंपलसरी है कि आपके एकदम करेक्ट रहना चाहिए। उसके बाद कैटेगरी रहेगा, यहाँ पे आधार कार्ड, आधार नंबर रहेगा, मोबाइल नंबर रहेगा, ईमेल आईडी रहेगा। क्लियर है? अगर आप डिप्लोमा पास हैं तो यस रहेगा, अगर आप नहीं हैं पास तो नो रहेगा। डिप्लोमा नहीं किए हैं तो यहाँ पे नो रहेगा। क्लियर है? आईटीआई पास है यस रहेगा। सर्टिफिकेट नंबर देंगे, टाइप देंगे, किस टाइप से है, एनसी एनसीवीटी का है, रेगुलर कैंडिडेट आप हैं, किस ट्रेड से आप आईटीआई किए हैं वो देंगे, बेसिक कॉस्मेटोलॉजी ट्रेड से ये किए हैं। यहाँ पे आपकी पूरे एड्रेस देंगे। क्लियर है? उसके बाद कहाँ से आप पूरे एड्रेस जब आप फिलअप करेंगे तो फिलअप करने के बाद नेक्स्ट पेज में नेक्स्ट पेज में जाने के बाद यहाँ पे आपके डिटेल हो गए। अब आती है क्वालिफिकेशन डिटेल। क्वालिफिकेशन डिटेल में आपकी कहाँ तक क्वालिफिकेशन है, पास कब किए हैं, ठीक है, कौन से बोर्ड से किए हैं, ये रहेंगे, आपकी मार्क्स क्या है। उसके बाद टेक्निकल में आपकी क्या है क्वालिफिकेशन, ये रहेंगे, कौन सी ट्रेडें हैं ये रहेंगे, पासिंग ईयर रहेंगे। अब यहाँ पे मेन आ जाती है कोर्स। CITS के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप किस कोर्स के लिए, कौन सी ट्रेडें के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, ठीक है, वो ट्रेड का नाम देंगे। तो जिस ट्रेड से आप आईटीआई किए हैं उसी ट्रेड में आप अप्लाई करेंगे, ये चीज़ें कंफर्म है। आप ग्राउंड ट्रेड से CITS करना चाहते हैं वो ट्रेड आप देंगे, कॉस्मेटोलॉजी इनका है तो इन्होंने दिए हैं। अब आ जाती है एग्जामिनेशन सेंटर। एग्जामिनेशन सेंटर आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, चार प्रेफरेंस दिए गए हैं आपको एग्जामिनेशन सुनने के लिए। आपके पहले जो नज़दीकी सेंटर है वो आप देंगे, दूसरा आपका नज़दीक, दूसरा आपका कौन है, तीसरा आपका कौन है। सबसे फर्स्ट नज़दीक जो सेंटर रहेगा वो आप यहाँ पे चुनेंगे। ये सेंटर चुनने के बाद आपकी फ़ीस डिटेल आ जाती है। फीस पेमेंट करना कंपलसरी है, सभी पेमेंट करेंगे। अगर आप S C, S T, E W S और वुमेंस हैं तो आपको 300 पे करना होगा, और अगर आप जनरल एंड ओबीसी से बिलोंग करते हैं तो आपको 500 पे करने पड़ेंगे। क्लियर है? तो रिसीविंग में ही दिया रहेगा कि आपने कितना पेमेंट किया, ट्रांजैक्शन आईडी क्या है, ठीक है, किस डेट को आपने पेमेंट किया, इसकी मेथड क्या रहेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं उन्होंने लिखा है keep this application copy of future reference. आपको क्या करना होगा, कॉपी को अच्छे से रखना होगा जिससे आपको कभी भी ज़रूरत पड़े तो ये चीज़ें आप वहाँ पे दिखा सकें। तो सभी लोग, जितने लोग फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, ये चीज़ें को आप ज़रूर अपने पास रखें। CITS से संबंधित जानकारी के लिए आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.